हेलो अस्सलाम अलेकूम बेरिया लाइफ आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सोजी का टुकड़ी वाला हल्वा और ये सर्प्राइज हमें हमारी बाजी ने हमारी सिस्टर ने आज दिया है चल के देखते हैं मज़िदार इजी और क्विक टुकड़ी वाला सोजी का हल्वा अस्सलाम अलेकूम आज हम बनाने जा रहे हैं सोजी का टुकड़ी वाला हल्वा जिसके लिए आपको दोड़ूरत पड़े ही सोजी की के राधा किलू ली है और चीनी ये भी हमने चितनी सूची लेंगे यह ओना हें अधा किलो 실제로 लेंगे और अधा किलो मेदा ही फार को तो कलर लेंगे और मेवे आपकी मर्जी है जो भी आप डाला चाहें वो डाल सकते हैं और चार अज़त पलाईची लेंगे तो आईए हम पताते हैं कि सूची का अलगा कैसे बनता है टकुड़ी वाला सबसे पहले हमने कडाई में जो एक पाउ घी लिया था से थोड़ा सदा देंगे अधा दाल देंगे भी और आधा मेधा ब्राउन करेंगे तब और ये सूची हमने आधा किलो ली थी इस अच्छी तरी से हमें भूलना है प्लेम आप बिल्कुल मीडियम पर रखेगा अच्छे तरीके से हमें भूलना है इसके लिशानी होती है कि इसमें सुंदी सुंदी से खुश्ग आ जाती है और ये अभी जैसे वाँस चूआँ जाए धो चीज़ाए इसके बाद हल्की हल्की सी ब्रॉण हो جाएगी डाम राम हो जैसी हल्की ब्राउन होगी पिर हम इसे स्पाइं पिर निकाल लेंगे जाए तेज़ने नहीं जाएँ अब दर्मियानी आच पे रखना इसको बहुते रहेंगे यह भूंते भूंते हमें 5 मिर्ट हो गएं इस को अच्छा अच्छा कलार आज भूंते वे दो तीन मिर्ट ऑर इसको भूंते वे तो तीन मिर्ट ऊच्छा अच्छाव में एक चाहरा है बखंड चलाते रहना है ताकी नीजसे लगें टिंगें कि यह थे के हमें पांस मिनट और यहानी कि टोटल ने दस मिनट लगें इसको भूलने में इसको को बोने में फेरी डीक अप संदी ज़स्कोंतिया कुछ जो आ रहे और डिदे के देकि वह ब्स पॉइंट पैसको अब अमेशे अलग बर्तन में निकाल लेना है तो देक हैं अलगेर की बर्ण होगी अब हमेशे अलग सकटा में निकाल लेटा है वर्ण यह की तुछ उचिस पर इसका इसे तुरूआ जिते के सज़ी निकाल लिए अब वही जो गी थोड़ा सूजी में अब आयों के सबस्का राइंगे तो फ़्य ने थोड़ा से उड़ा ड़ा लें शूड़ा लेंगे इसी तरह भी सूजी को ब्राउन के न मीडियम फ्लेम पर ब्राउन के या सूजी में त ustinudada लगे थे इसमें संधी नहींगे या फांच मिनिट में रहना एक आपा करला ते रहें już एक राका जल्दी नाथा इसको घंब काई答 अब अब जिए उन्हे आप इसे हमें उन्हें पूड पूड़ान चाहिए इसा उन्हेजिक करें तो में निकाले लिए भी नीए श्राप नियू चलवा के बागी कुर्णे कर बहुते हैं जब ते हमें उस्टे चरे जन्सादिस से मिला, राइची करया हुए कूट के कूट के अलाइची डालेंगे तो कुछबू बहुत अच्छी हाती इसकी इस पे एक कप हमने दूद लिया है तो डाल देंगे इसको डाल देंगे कि अच्छी ंच्छी जब दूद दाल दालाए तो यह वीडियो के शर्ण दूद दाल दाल जान दाल दालाए तो इसके बाद मैंने आपको बता यह था आदा किलो चीनी ओनाव एड़ करी और इसमें अपका प्रभाइब यूट कर दालने के बाद आपने 1-3kg चीनी डालनी और प्रभाइब दालनी है जिसको यह कलर चाहिए तो फिर एक चुटकी और सकता है यह बहुत है और अगर आपको नहीं पसंद आप इसको कर सकते हैं और अगर आपको पसंद है तो आप इसको डालें, बहुत अच्छा लगता है, मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैंने इसको एड़ किया है, यह अप्शनल है, और इसको हम पांच मिनट तक बॉइल होना देंगे, जब तक दूद बॉइल हो रहे हैं, हम अपना थाल को रिडी कली होगा, यह जो बचावा था गी तहल कासा बचा लिया था, प्षना प्चा लिया था, और पूर अप्योडे ओगारे तो पंचाना जेँंगे, आप इसको तो आपना तो अच्छ जा जान, कि शोड़ा अबशा को निश्यां, कि आप दूगा ओड़ा देंगे, तोड़ से बदाम हम ये नीचे चड़क देंगे और कुछ बदाम हम घुछायाँ इसको पर दाम हम दूद हमारा बॉयल हो रहा है इसकी बदाम हम भी कि भी मेख़ा हैं पर दूद हो इसके बोलए ही है सुछी तोड़ का इसको बदाम को वहां है। हुआ गगे हमेले टार पर प्रबद सुछी नेली है हुआ हम दूट कर दोड़क जए जाम है ते पांच मिनट ते इसको बॉल करना है यह पांच मिनट होगें इसको तक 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 अब इस फोफ रमने जो सुजी हमने बिनी थी और जो मेदा पून के रखा था वो दाली है अब यही सुजी हमेदा हुआ है सारी सूजी नहीं रबालें आज अपने हर्की रखनें सारी सूजी में आदा सब्ता आइए अप्छे से मिक्स करें करें अपने की नहीं गया हुआप। सब्सक्राइए करें आदा करें पूला कराई छोड़ देगा तब पूता है बदेड़ चोड़ा करें, तो फिल्बे ने जाए और कड़ाई चोड़ने चुड़ा चुड़ा है थोड़ा सा एक नट और हम सो अच्छे से तो एक अच्छा सा इसे पीरा पोड़ाई यह ऐसा है ऐसा इसी पोडिशन में होगा ना जादा गाड़ा है ना जादा पकला इस तरह आसी तभी कड़ाई भी इसका छोड़नी चुन करती है इसलिए एक मिनिट होने वाला है तो हम चूला ओफ कर देंगे इसका हमने चूला इसका ओफ कर देना है अब इसको कड़ाई में अब हमने जो हल्वा यह हो गया था फ्रेम ओफ कर दिया था ठीक है अब इसको फोरण ही हमने थाल में शिफ्ट कर देना है ताकि यह नहां पे ना जनी जाए अब पूरा पहला देना है थाल में अब आप तो यह तो यह क्षेशे निकाले इसको पहला देए इसको शैट होने में कम से कम तसमिनट लगेंगी इस पॉइंट पे आपने जो यह बडाम गार्णिश गाट के रखिया था तो गार्णिश करतें जाए अब कि अच्छे जबी कुला चाहिए बर्जी आपकी बदाम पिस्ते किश्मिश्ट मैंने इसमें इसमें दाल दी थी अपर से आपकी मर्जी और कुछ भी इसमें इसको हम दस मिनट के लिए ऐसी छोड़ देंगे सेट होने के लिए कि यह दस मिनट हो गए है अब हम इसको कट कर लेंगे कि छोड़ा सेट हो गया है दस मिनट के बाद जिस तरह से भी आप इसकी शेव देना चाहिए अपर मर्जी है अब इसको हम आदे घंटे के लिए छोड़ लेंगे अदा खंठ हो गया है अब इसको हम निकाल लेंगे दुबारा से इस पर कट लगाए देखें हमारे बच्छों से बर्दाश्ट नहीं बैर तो इन हमने थोड़ा से खाल लिए इस तरह से पट लगए अगर आप लोगए तुकडी निकाल लियां अच्छा आमने आपको बताती हों इकितनी सॉफ्ट है टुकडी भी है और सॉफ्ट भी है सख नहीं है कि खाने में आपको मुश्कील हो गर में बुद्रूक होते हैं बच्चे होते हैं वो बहुत शॉप से खाते हैं कितना सॉफ्ट है यह भी और इतना टाइम गुजरेगा यह थोड़ा सॉफ्ट सब्सक्त होगा लेकिन सॉफ्टनेस जो है इसकी ऐसे ही बरकरा रहेगी और हम्म बहुर भी मज़ेगा आप ट्राइ करें अपने गरों पे और मिझे बताएगा कासा बनाओ आप एक किलो सुजी का बनाना चाहरे है जैसे हमने आदा किलो में एक पॉ मैदा लिया था तो एक किलो सुजी में आप आदा किलो मैदा लीजेगा और आदा किलो ही गी लीजेगा और एक किलो अगर सुजी है तो एक किलो ही चीनी लीजेगा ये अल्मा मेने 1-2 kg सूजी को बिनाया था तो आदा किलो सूजी ती इसमें, 1-2 kg चीनी ती और एक पौ हमेदा था और एक पौ गी था और अवेते और जड़ते कर रंग था जड़ते कर नग भी आप सक्टेंटें अगर आपको white कलर का सुची का अलवा अच्छा लगता है तो आप कलर मत डालिएगा इसको वैसी रहने जाएगा अजिट इस इंजुआए करें जड़बालों के लाएं करें शेयर करें इंशाला अगली वीडियो में मुलाकात होगी लाफेज